Hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं थ्री मैजिकल वर्ड्स के बारे में। ये थ्री मैजिकल वर्ड्स जिनके बारे में हम लोगों ने बचपन से ही पढ़ा है। अब ज़रा सोचिए कि कौन से वो थ्री वर्ड्स हैं, याद करने की कोशिश कीजिए। हम सबने इसे के जी टू में पढ़ा है। एक बार सोचिए, ये मैजिक वर्ड्स बोलते हैं, इसे गोल्डन वर्ड्स भी कहते हैं हम सब, ठीक है? तो ज़रा सोचिए। चलिए मैं बताती हूँ। Please, thank you and I am sorry. ये कितनी पुरानी बात है कि हमने पढ़ा तो सही बट उसे यूज़ नहीं करते। आज इन वर्ड्स में एक वर्ड और ऐड कर लेते हैं, that is I love you. See, हम सबने लव को एक अलग ही मीनिंग दे रखा है। मानो ये सिर्फ अपने अपने स्पेशल पार्टनर के लिए ही यूज़ कर सकते हैं, जबकि as a human being we all are connected. Remember मैंने बात करी थी लॉ ऑफ अट्रैक्शन में कि at energy level we all are one. तो ये लव किसके लिए है? ये लव पूरे यूनिवर्स के लिए है, जिसमें ना सिर्फ मैं, आप और ह्यूमन बीइंग्स आते हैं, बल्कि सारी सृष्टि आती है। माने हर चीज़, हर चीज़ जैसे एनिमल्स, पेड़ पौधे, पानी, आसमान, हवा और सब कुछ आता है जो आप देख सकते हैं, जो आप महसूस कर सकते हैं, और वो जो आपके करीब है और जो वो जो आपसे दूर है, पूरी की पूरी सृष्टि। Love for everyone and everything. अब आते हैं कि रियल टॉपिक पे, जो है ये हवाईयन प्रेयर। प्रेयर का नाम है Ho'oponopono. हाँ, ये मैंने पिछली वीडियोस में भी मैंने बताया है Ho'oponopono प्रेयर के बारे में, बट आज मैं इसे hindi में एक्सप्लेन करके बता रही हूँ कि क्यों ये इम्पॉर्टेंट है, क्यों ये, क्यों ये इतना काम कारगर है। ये प्रेयर हम सब में यही चार लाइनें यूज़ करते हैं, वो है I am sorry, please forgive me, I thank you and I love you. ये प्रेयर एक क्लिनजिंग प्रेयर है। मैंने ये भी बताया था लॉ ऑफ अट्रैक्शन में कि जब भी आप कुछ अच्छी चीज़ें अट्रैक्ट करते हैं कि तो क्या होता है, हम लोगों के पुराने नेगेटिव थॉट्स एंड फीलिंग्स को क्लियर करना पड़ता है। अनटिल एंड अनलेस अगर हम उन नेगेटिव फीलिंग्स को क्लियर नहीं करते हैं तो वो अच्छी चीज़ें हम तक पहुंच ही नहीं पाती है, ठीक है। तो this prayer is a cleansing prayer. इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस प्रेयर की कहानी तो बहुत इंटरेस्टिंग है। कब से ये यूज़ होना शुरू हुआ और किसने सबसे पहले बार इसे यूज़ किया था। ये प्रेयर एक हवाईयन के एक डॉक्टर ह्यू लेन ने यूज़ करी थी और जानते हैं उन्होंने एक मेंटल हॉस्पिटल के सारे लोगों को क्योर कर दिया था, मतलब ठीक कर दिया था। पूरे के पूरे हॉस्पिटल में एक भी पर्सन ऐसा नहीं था जो ठीक नहीं हुआ था। And that too that was a criminal hospital, criminal mental hospital, ठीक है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात ये थी कि इन, उन्होंने एक भी मेंटल पेशेंट से कोई मीटिंग नहीं की थी, मतलब वो किसी से भी नहीं मिले थे। इसका मतलब कि वो बिना मिले ही उन सबको ठीक कर दिया था। अब ये सोचिए वो कैसे हुआ? उन्होंने सारे मेंटल पेशेंट की आ, को कैसे बिना देखे बिना मिले ठीक कर दिया था? उन्होंने इसी प्रेयर का यूज़ किया था। कैसे किया था चलिए बताती हूँ। उन्होंने सारे मेंटल पेशेंट्स की फ़ाइल देखी, उनके फ़ोटोज़ देखे और उन, उन उसे देखते हुए ये प्रेयर्स को बोलते गए बोलते गए, रिपीट करते गए हर बार, लाइक अ मंत्रा बोलते गए। अब ये कोई चमत्कार से कम तो था नहीं, और इसीलिए इस प्रेयर को इतनी वैल्यू दी है लोगों ने। इसीलिए इसमें इसको यूज़ करने पर अगर एक पूरा मेंटल पेशेंट सॉरी एक पूरा हॉस्पिटल ठीक हो सकता है तो हम और आपकी एनर्जीज क्यों नहीं हील हो सकती, हमारी ओल्ड ट्रॉमास क्यों नहीं हील हो सकते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोगों ने इसे यूज़ किया है और सालों के रिश्ते ठीक हुए हैं। किसी के साथ कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करनी हो तो वो ईज़िली से हो जाती है। Ho'oponopono प्रेयर ये के यूज़ से बहुत सारे लोगों की बीमारियां ठीक हुई हैं। देखिए ये एक क्लिनजिंग प्रेयर है, मतलब आपकी इमोशनल क्लीनिंग होती है इससे, इसे यूज़ करते हैं। टेक चलिए इसे यूज़ करके एक बार देखते हैं कैसे यूज़ करना है। By taking hundred percent responsibility about the current situation, मतलब कि जिम्मेदारी लेनी है आपको, हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी। हाँ, मेरी ही किसी थॉट की वजह से मेरी ये सिचुएशन, मैं ये सिचुएशन फेस कर रही हूँ, इसीलिए I am sorry, और मुझे पता भी नहीं कि मैंने क्या किया है। इसीलिए हम बोलते हैं please forgive me for creating this negative situation और negativity around me. Thank you universe ये सब कुछ परफेक्ट करने के लिए, thank you so much ये सारी नेगेटिविटी को साफ करने के लिए। I love you universe, I love you and I love cleaning my energy, I love cleaning all my negative energies. I am sorry, please forgive me, I thank you and I love you. इस प्रेयर को किसी भी इमोशन के लिए 108 टाइम्स खुद करके देखें और खुद डिफरेंस पाए। मुझे सुनने के लिए शुक्रिया, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए एंड मोस्टली इसे एक्सपीरियंस करके ज़रूर देखें। Thanks for watching.